हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर सिक्स। तो चैप्टर नंबर सिक्स हमारा क्या है? General information about computer. तो कंप्यूटर के बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है, उसके जनरल वर्क्स के बारे में हमें पढ़ना है। तो आइए पहले कुछ डिस्कशन पढ़ लेते हैं। तो देखिए ये दो लोग क्या डिस्कशन कर रहे हैं। It's really interesting to work with computer but I always think who gave all this ideas in incorporate facilities in computer. देखिए क्वेश्चन ये है कि बच्चा ये कह रहा है कि कंप्यूटर तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, साथ ही साथ ये बहुत सारे वर्क करती है और बहुत अच्छे मैनर में करती है, लेकिन मेरे दिमाग में कुछ आइडियाज़ आते हैं कि इन ये सब फैसिलिटीज़ कंप्यूटर के अंदर कैसे आई, ठीक है। तो देखिए ये बच्ची किस तरीके से इन इनको समझाती है कि, कि कैसे कंप्यूटर का इवोल्यूशन हुआ। It took a long time to invent computer, यानी कि बहुत लंबा टाइम लगा कंप्यूटर को इन्वेंट करने के लिए। And still improvement are going on, और रोज़ रोज़ नए नए आपके इसमें इम्प्रूवमेंट्स हो रहे हैं, ठीक है। Do you know it's the contribution of many people, इसमें बहुत सारे लोगों का कंट्रीब्यूशन है। जैसे कि सबसे पहले आपका क्या बना था, अबैकस बना था कैलकुलेशन के लिए, ठीक है ना, कैलकुलेट करने के लिए प्लस माइनस हम उससे करते थे, एडिशन करते थे, सब्ट्रैक्शन करते थे, ठीक है। Then the John Napier made the calculating device called Napier bones. उसके बाद जो नेपियर बोन्स एक साइंटिस्ट थे, कंप्यूटर साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या बनाया, एक कैलकुलेटिंग डिवाइस बनाई जिसका नाम था नेपियर बोन्स, ठीक है। क्या नाम था, नेपियर बोन्स, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं, ये भी एक कैलकुलेटिंग डिवाइस थी। उसके बाद यहाँ पे है I remember my teacher also taught first mechanical calculator. देखिए जो कैलकुलेटर हम यूज़ करते हैं ना दोस्तों अपने घरों पे, ठीक है ना, तो उसको बनाया था जो साइंटिस्ट थे उनका नाम था ब्लेस पास्कल। क्या नाम था, ब्लेस पास्कल, ठीक है। अब ये बच्ची लड़की क्या कह रही है, many years after that Charles Babbage design a machine which had all essential feature modern computer, so this he known as a father of computer. देखिए बहुत साल के बाद एक जो साइंटिस्ट थे उनका नाम था चार्ल्स बेबेज, जिन्हें फादर ऑफ कंप्यूटर के नाम से हम लोग जानते हैं। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक कंप्यूटर बनाया था जिसमें कुछ बहुत ज़रूरी चीज़ें आप उस डिवाइस में कर सकते थे, ठीक है ना। तो वो इस अब वो क्या था, मॉडर्न कंप्यूटर था, ठीक है। तो इसी वजह से ही चार्ल्स बेबेज को हम क्या कहते हैं कि इन्होंने इन्हें कहते हैं फादर ऑफ कंप्यूटर, ठीक है ना। मतलब कि ये हुआ कि चार्ल्स बेबेज ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने ऐसा कंप्यूटर बनाया जिसमें बहुत सारे इसेंशियल फीचर्स थे मॉडर्न कंप्यूटर के, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। Hey I even know about Mark Zuckerberg, Bill Gates and other computer personalities. देखिए क्या है कि ये बच्चा कह रहा है कि मैं भी बहुत लोगों को ऐसा जानता हूँ जिन्होंने कंप्यूटर के फील्ड में काफ़ी अच्छा काम किया, जैसे कि यहाँ पे मार्क जुकरबर्ग, आपने फेसबुक यूज़ किया होगा, ठीक है, आपने व्हाट्सअप यूज़ किया होगा, आपने इंस्टाग्राम यूज़ किया, ये तीनों तो आप जानते ही जानते होंगे। तो इस, इसके मालिक कौन है? मार्क जुकरबर्ग। कौन है? मार्क जुकरबर्ग, ठीक है। उसके बाद है बिल गेट्स जो है, बिल गेट्स जो आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं, कंप्यूटर में जो भी आपके सॉफ्टवेयर रहते हैं, एम एस के नाम से, माइक्रोसॉफ्ट, ये सब माइक्रोसॉफ्ट कंपनी किसकी है? बिल गेट्स की है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, आगे आते हैं। ये बच्चे क्या करें, that's great but let's recall some other basics of computer with the help of three questions. तो ये बच्ची कह रही है कि आगे तो हम पढ़ेंगे ही बेसिक्स Computers के बारे में कुछ क्वेश्चंस के साथ, ठीक है। तो आइए क्वेश्चंस को शुरू करते हैं चैप्टर नंबर सिक्स के। तो दोस्त चैप्टर नंबर सिक्स हमारे सामने है जनरल इंफॉर्मेशन अबाउट Computers. तो सबसे पहले आते हैं the first computer programmer was. तो देखिए यहाँ पे आपसे सबसे पहला ये पूछा गया है कि प्रोग्रामर कौन था, यानी कि सबसे पहले किसने प्रोग्राम लिखा था, ठीक है ना। तो देखिए इसका आंसर है लेडी अडा लवलेस। इनका नाम है लेडी अडा लवलेस। इन्होंने सबसे पहले, ठीक है ना, दुनिया की पहली मशीन एल्गोरिदम लिखी थी, ठीक है ना। और किस मशीन के लिए लिखी थी? एनालिटिकल इंजन के लिए। किसके लिए लिखी थी? एनालिटिकल इंजन के लिए, ठीक है ना। चलिए ये चीज़ आपने पढ़ ली, ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, यानी कि सबसे पहली प्रोग्रामर कौन थी पूरे दुनिया की, तो उनका नाम था लेडी अडा लवलेस, ठीक है। और इन्होंने किसके लिए ये एल्गोरिदम लिखा था, किसके लिए प्रोग्रामिंग लिखा था, तो ये लिखा था एनालिटिकल इंजन के लिए। चलिए second number question, what is the name of device invented by John Napier. तो जॉन नेपियर ने क्या बनाया था? नेपियर बोन्स बनाया था, अभी हमने पढ़ा भी था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू का ए। चलिए थ्री नंबर है the background picture of the desktop is screen is called. देखिए आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पे जो पीछे की स्क्रीन दिखती है उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, तो उसे हम कहते हैं वॉलपेपर। क्या कहते हैं? वॉलपेपर कहते हैं। चलिए फोर नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। फोर नंबर क्वेश्चन है appears in a window when all the contents of an open window can not be seen at same time. देखिए मान लीजिए आपको एक पैरा, ये मान लीजिए स्क्रीन है, ठीक है, आपने इसको बहुत सारा लिखा हुआ है, इसके नीचे भी लिखा हुआ है, तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि इस सारा कंटेंट आप कैसे देख सकते हैं। तो सारा कंटेंट हम इस तरीके से, मान लीजिए ये और भी लंबा है लेकिन आपको इतना ही शो हो रहा है, तो आप कैसे देखेंगे? आपके यहाँ पे साइड में क्या दिया रहता है, स्क्रॉल बटन, और आपके यहाँ पे भी स्क्रॉल बटन दिया रहता है। तो ये होता है वर्टिकल स्क्रॉल बटन और ये आपका होता है हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बटन, ठीक है।
ठीक है ना। वर्टिकल आपका जो हॉरिजॉन्टल होता है इसे आप या डाउन में देख सकते हैं, और जो हॉरिजॉन्टल होता है इसे लेफ्ट और राइट में आपको चीज़ों को देखने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, मूव करने के लिए यूज़ करते हैं, जिससे हम पूरी चीज़ों को देख सकें, पूरे कंटेंट को देख सकें। तो इसका आंसर है आपका स्क्रॉल बार। क्या है? स्क्रॉल बार, ठीक है। फाइव नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, द वायर शोन here, ये कैसे वायर हैं? देखिए तो ये ऐसे वायर हैं जो आपके सीपीयू के कैबिनेट में आपके क्या होते हैं, लगते हैं, ठीक है। इनसे डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस आपकी कनेक्ट की जाती हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे कुछ सीपीयू का होगा, कुछ आपका यूपीएस का होगा, क्योंकि सबके जो पोर्ट्स होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, ठीक है। चलिए चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। Symbol icon showing the location of location of the computer mouse is called. तो देखिए कंप्यूटर माउस का कैसे हम जानते हैं, ठीक है। तो कंप्यूटर माउस को हम जानते हैं उसके पॉइंटर की वजह से। जैसे जैसे हम लेके जाएंगे स्क्रीन पे इस तरीके का आपका एरो दिखता रहता है, इसे हम क्या कहते हैं, माउस पॉइंटर कहते हैं। तो क्वेश्चन यही पूछा था कि कंप्यूटर माउस के लोकेशन को कौन शो करता है, तो ये पॉइंटर शो करता है। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, give given image the micro computer. ये माइक्रो कंप्यूटर है, ठीक है ना, ये आपके डेस्कटॉप की जैसा ही है, ठीक है, डेस्कटॉप ही है समझ लीजिए। What do you understand by micro computer, क्या माइक्रो कंप्यूटर से आप क्या समझते हैं ये हमें बताना है। आइए देखते हैं इनके ऑप्शंस पढ़ते हैं। तो सबसे पहले है a small computer with a micro processor, ठीक है। सेकंड नंबर है a computer use by scientist research and micro technology. देखिए जो साइंटिस्ट लोग होते हैं वो बड़े कंप्यूटर्स को यूज़ करते हैं, ठीक है, ना कि माइक्रो यूज़ करते हैं। A computer with develop by merging two main frame computer, क्या मेन फ्रेम कंप्यूटर के लिए वाला माइक्रो कंप्यूटर यूज़ होता है? नहीं। A computer use for robotics, ये वाला कंप्यूटर आपका रोबोटिक्स के लिए यूज़ नहीं होता है। तो कौन सा हो इसमें सही है? A small computer with a micro processor. तो ये स्मॉल कंप्यूटर है और इसमें क्या होते हैं, माइक्रो प्रोसेसर लगा होता है। चलिए सेवन नंबर एट नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। एट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following statement is correct. इसमें करेक्ट क्या है? You can tell the computer what to do by pressing the key on the keyboard. तो ये देखिए यही ऑप्शन एकदम सही है यहाँ पे कि जैसे ही आपको कुछ करना है, मान लीजिए आपको लिखना है कंप्यूटर, तो C O M P U T E R लिखेंगे, तो जब हम कंप्यूटर की स्पेलिंग को कीबोर्ड में प्रेस करेंगे तभी ये जाके क्या होगा, प्रोसेस होगा और हमारी मॉनिटर की स्क्रीन पे छप के दिखेगा। तो क्वेश्चन यही कह रहा है कि जब आप कंप्यूटर को कुछ इनपुट देते हैं, टेल का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, इनपुट देते हैं, ठीक है, तभी ये आपको क्या करता है, ठीक है ना, रिजल्ट देता है, तो कीबोर्ड से ही हमें ये चीज़ें प्रेस करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो जो आप प्रेस करेंगे वही उसमें लिखाएगा, कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिखाएगा। तो इसमें आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। और ऑप्शन बता देता हूँ गलत क्यों है। देखिए scan document read can not read words from document, क्या आप जो चीज़ें स्कैन करते हैं क्या उसको डॉक्यूमेंट्स आप पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं, लेकिन इसमें लिखा है कि आप नहीं पढ़ सकते। Mouse does not print the item display, question ये कह रहा है कि माउस से हम कोई चीज़ प्रिंट नहीं कर सकते, तो ये भी गलत बात दे रखी है, माउस से ही तो करते हैं। फिर है printer is use to print only image, क्या सिर्फ इमेज प्रिंट करते हैं? नहीं, हम टेक्स्ट भी प्रिंट करते हैं, दोनों चीज़ें प्रिंट करते हैं, ठीक है। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन है, a computer should be protected from dust, यानी धूल से बचाना चाहिए, लिक्विड आइटम जो भी लिक्विड वाली चीज़ उससे बचाना, मॉइस्चर से भी बचाना चाहिए। तो इसमें तीनों के तीनों सही हैं, इसका आंसर हो जाएगा option number D. Ten number आपके सामने है question, which of the following example of micro computer. तो देखिए माइक्रो कंप्यूटर क्या है दोस्तों, अभी आपने पढ़ा था, ठीक है ना, ऐसे कंप्यूटर जो छोटे होते हैं, तो ये भी देखिए डेस्कटॉप कंप्यूटर है, माइक्रो कंप्यूटर ये छोटा होता है। और जो आपका स्मार्टफोन है ये कंप्यूटर के जैसा यूज़ करता है, और ये लैपटॉप है, ये सब क्या माइक्रो का वर्ड का मतलब ही होता है छोटा, क्या होता है छोटा, तो ये सभी छोटे हैं, ठीक है। मैक्रो लिखा है, M S C R O macro लिखा है, तो इसका मतलब होता है बड़ा, ठीक है। तो माइक्रो मतलब छोटा, ये तीनों चीज़ें छोटी हैं आपकी, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D one two three. Eleven number question है, which of the following jumbled word is not related to the characteristics of computer. तो सबसे पहले हमें जम्बल्ड वर्ड को सही करना होगा, तो इसका बनेगा accurate, A double C U R A T E accurate, और यहाँ पे इसका क्या बनेगा स्टोरेज, स्टोरेज बनेगा, ये बनेगा वर्सेटाइल, वर्सेटाइल, ठीक है, और ये बनेगा आपका मोनोटॉमी। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि इसमें कौन सा रिलेट नहीं है, तो इसका आंसर है मोनोटॉमी, ठीक है। एक्यूरेट का मतलब होता है कि इसके आंसर बहुत ही करेक्ट होते हैं, एकदम सही होते हैं। स्टोरेज हम कंप्यूटर में स्टोर भी कर सकते हैं, वर्सेटाइल मतलब इसे हम बहुत अलग अलग तरीकों पे यूज़ कर सकते हैं, तो ये होता है वर्सेटाइल। तो इसमें आंसर कौन सा सही नहीं है, तो ये हो जाएगा मोनोटॉमी, ऑप्शन नंबर डी। चलिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, स्टीव जॉब्स। स्टीव जॉब्स कौन थे भैया? जो लोग अभी आईफोन एप्पल का प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, ये इन्हीं की कंपनी थी, इनका नाम है Apple I N C, Apple Infocom. Mark Zuckerberg Facebook, Christopher Latham Sholes, इन्होंने क्या बनाया था? क्वालिटी कीबोर्ड बनाया। देखिए क्वालिटी कीबोर्ड क्या होता है, देखिए जैसे ही आप अपने मोबाइल में या अपना मान लीजिए, चलिए कीबोर्ड के बारे में बताता हूँ। कंप्यूटर का जो कीबोर्ड है उसमें जब आप देखते हैं तो ऊपर लिखा रहता है क्यू से शुरू होता है, ठीक है ना, जो आपके अल्फ़ाबेट शुरू होते हैं Q W E R T Y QWERTY, ठीक है, इस तरीके से आपकी पूरी स्पेलिंग आगे भी लिखी होती है कीबोर्ड में, ठीक है। तो इसी क्वेर्टी आगे के शब्द लेके इसका नाम क्या रख दिया है, क्वेर्टी कीबोर्ड लेआउट, ठीक है। फिर है बिल गेट्स, बिल गेट्स ने क्या बनाया था, माइक्रोसॉफ्ट बनाया था।
ठीक है, तो इसका आंसर क्या बन रहा है, फोर वन टू थ्री। तो इसका आंसर हो जाएगा four one two three, option number D. चलिए थर्टी नंबर, और क्वर्टी कीबोर्ड आप अपने मोबाइल में भी देख सकते हैं। जब आप टाइपिंग करने जाएंगे तो मोबाइल में सबसे पहले Q W E R T word ही आपको दिखेगा, तो इसे कहते हैं QWERTY keyboard. Select the incorrect match, produce the desire result. तो जो हमें रिजल्ट मिलता है कंप्यूटर से आउटपुट करते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। Handle the data according to the given instruction. तो जो डेटा आपका हम जो जो भी डेटा इनपुट करते हैं वो क्या होता है, वो इंस्ट्रक्शन आपका क्या होता है, प्रोसेस होता है, ये भी ठीक है। होल्ड सीपीयू एंड मेमोरी, ठीक है, तो सीपीयू और मेमोरी किसके पास, किस कहाँ पे रहती है, मदरबोर्ड के अंदर, ये भी एकदम ठीक बात है। इन्वेंटर ऑफ यूपीएस डग नहीं, डगलस एगनबर्ट ने माउस को इन्वेंट किया था, और यूपीएस के इन्वेंटर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, इनका नाम है जॉन एच हैनली। क्या नाम है इनका, John H sorry John J Hanley, John J Hanley, ठीक है। चलिए इतनी चीज़ें हो गई हैं। अब हम आगे आते हैं, तो इसमें इनकरेक्ट कौन है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए फोर्टी नंबर पे आते हैं। फोर्टी नंबर है the given image is of the window ten. तो विंडो टेन में हमें ये बताना है कि किसकी इमेज है। देखिए यहाँ पे माई कंप्यूटर, ये फोल्डर्स और ये फाइल एक्सप्लोरर, यहाँ पे सारी चीज़ें होती हैं जो डिटेल्स बताती हैं, तो इससे हमें ये बताना है। तो ये है आपका फाइल एक्सप्लोरर का, किसका है, फाइल एक्सप्लोरर का, ठीक है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है जो यहाँ पे क्यू आइकॉन है, ठीक है ना, क्यू आइकॉन यहाँ पे है, ये क्या डिनोट कर रहा है, ये आपको डिनोट कर रहा है यहाँ पे the folder user gets open, ठीक है ना, क्योंकि देखिए इस पर ये क्लिक किया गया है, देखिए इस तरीके से क्लिक किया गया है इस पर, तो इस पर रेड। चलिए तो यहाँ पे है the folder user gets open and files in that folder be be displayed. अगर ये आप इस पर क्लिक करेंगे दो बार तो इसके अंदर जो भी फाइलें होंगी वो क्या होंगी, आपको डिस्प्ले यानी कि दिखने लगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में पूछ भी क्या रहा है कि ये जो क्यू है, क्यू क्या है, तो क्यू देखिए एक फोल्डर है, येलो कलर का है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फोल्डर, ठीक है। चलिए आगे आते हैं सेवनटीन नंबर क्वेश्चन पे, टी क्या शो कर रहा है, यहाँ पे है आपका टी। तो टी का मतलब देखिए जैसे आपने इस चीज़ को खोला तो यहाँ पे बता रहा है कि इसके अंदर कितने हैं, दस आइटम्स हैं, ठीक है। तो ये क्या बता रहा है, इसकी डिटेल्स बता रहा है, क्या बता रहा है, डिटेल्स बता रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी डिटेल्स, ठीक है। चलिए एटीन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए एटीन नंबर क्वेश्चन पे ये कह रहा है कि when you click the address bar mark by P what will be displayed here. तो देखिए एटीन नंबर पे हम देखेंगे, एटीन नंबर पी पे देखेंगे, पी क्या बता रहा है, पी भी देखिए दिखा रहा है, यहाँ पे लिखा है लोकल डिस्क सी, ठीक है ना।
क्या लिखा है, लोकल डिस्क सी, ठीक है। तो ये किसके बारे में बता रहा है, सी के बारे में बता रहा है, यानी कि सी ड्राइव के बारे में बता रहा है। तो इसके सी ड्राइव में जो भी चीज़ें होंगी वो सी सेमी कोलन और ये स्लैश आपका लगता है, ठीक है ना। तो ये इसको पूरा का पूरा एड्रेस बताएगा। चलिए 19 पे आते हैं। आर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, आर को देख लीजिए आप यहाँ पे, ठीक है। तो आर जो है आपका नेविगेशन पैन। नेविगेशन का मतलब ये होता है कि आप कहाँ पे, ठीक है ना, इसका मतलब है कहाँ पे आप क्लिक करेंगे और उसके बारे में सारी डिटेल आएगी, तो ये हो जाएगा आपका नेविगेशन पैन। फिर twenty number, what is the use of panel indicate S the given image. तो एस जो आपका दे रखा है उसके बारे में आपको बताना है। तो यस देखिए कहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो ये क्या बताता है, यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं, यहाँ पे लिखा है सर्च एन आइटम, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ वहाँ पे, सर्च लोकल डिस्क सी, ठीक है। तो देखिए ये थोड़ा सा स्कैन करने में यहाँ पे दिख नहीं रहा है, लेकिन अगर आप बुक में देखेंगे तो यहाँ पे लिखा रहेगा सर्च लोकल डिस्क सी, यानी कि सी में आपको कुछ भी ढूंढना है तो आप यहाँ से ढूंढ सकते हैं, ठीक है ना। जैसे आप लिखेंगे वो सर्च होके आ जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option number A, it is the search panel use to search and folders from the current drive, ठीक है। मतलब कि जो ड्राइव आपकी खुल रखी है उसको खोलने के बाद आप क्या करेंगे, मतलब कि करंट ड्राइव जो आपकी खुली है वहाँ उस चीज़, उस ड्राइव में कोई भी चीज़ है तो उसे आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। अब आते हैं अचीवर सेक्शन हॉट्स पे, टू मार्क्स के question. Identify the following mid size digital computer supported the many users simultaneously, they support multitasking, they were use to real time application, P D P eleven H P two one double zero are example of it. तो ये क्या है, क्या है ये आपसे पूछा है ट्वेंटी वन नंबर में। तो दोस्तों ये है आपका क्या होगा, ये ये होगा आपका मिनी कंप्यूटर। क्या होगा, मिनी कंप्यूटर, ठीक है। चलिए अब देखिए मिनी कंप्यूटर क्या होते हैं, इनकी साइज जो होती है स्मॉलर होती है और ये बहुत ही कम महंगे होते हैं। साथ ही साथ ये आ, आपके पावरफुल होते हैं, लेकिन मेन फ्रेम और सुपर कंप्यूटर से कम होते हैं, ठीक है ना। डेस्कटॉप से ये थोड़े से बड़े होते हैं मिनी कंप्यूटर्स, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आते हैं, ये क्या है दोस्तों, ये अबेकस है, ठीक है ना। ये क्या है आपका, ये है आपका पास्कल लाइन, और सी नंबर पे जो दे रखा है इसे हम कहते हैं एनालिटिकल इंजन। इसी इंजन के लिए लेडी लवलेस ने क्या लिखा था, <coughs> फर्स्ट प्रोग्रामिंग। देखिए दोस्तों थोड़ी सी तबीयत ख़राब है, सर्दी जुकाम काफ़ी दिनों से है तो ठीक हो भी नहीं रहा है।
तो वीडियो कभी-कभी पॉज करके बनानी पड़ती है या थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो जाती है, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। देखिए अबेकस का है, ये अबेकस है, ये है आपका पास्कल लाइन, ये है एनालिटिकल इंजन और इसे हम कहते हैं स्टेप रॉक रेकोनर, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बन रहा है, two one three, two one four three, two one four three आपका कहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है आपके सामने कि देखिए ये है आपका लैपटॉप, क्या है दोस्तों, लैपटॉप है। अब लैपटॉप के बारे में क्या है, पोर्टेबल डिवाइस। पोर्टेबल डिवाइस उन्हें कहते हैं जिसे हम एक जगह से दूसरे जगह पे ईजिली ले जा सकते हैं, तो ये बिल्कुल ठीक बात दे रखी है। सेकंड नंबर है, it has display, keyboard, touch pad, C D, D V D drive and hard drive, all battery in operated package. देखिए क्या है कि इस लैपटॉप में आपका क्या क्या है, कीबोर्ड है, टच पैड है, सीडी है, हार्ड ड्राइव है और साथ ही साथ बैटरी भी है इसमें। तो क्या ये, ये सब लैपटॉप में होते हैं? बिल्कुल होते हैं, तो ये भी आपका सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, both statement one and two, यानी कि दोनों ऑप्शन आपके क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। चलिए ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्या है दोस्तों, ये सीपीयू चिप है, ठीक है। It concerns all the function of CPU, बिल्कुल ठीक बात है ये। उसके बाद है second number question, it working compared with an engine, as a engine is the first one start when you start a car, similarly car start working when you turn on the computer. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि जैसे जब आप कार स्टार्ट कर देते हैं तो वो वर्क करना शुरू करता है, तो जैसे ही आप कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं तो ये सीपीयू वर्क करना स्टार्ट करता है, ठीक है ना, ठीक है ना। सीपीयू इसे देखिए कंप्यूटर की भाषा में माइक्रो प्रोसेसर बोलते हैं, ठीक है ना, माइक्रो प्रोसेसर बोलते हैं इस, ये जो आपको दिख रहा है, ठीक है। और ये क्या करता है, हमारे कंप्यूटर के सभी काम को करता है, ठीक है। अब देखिए function of CPU when a computer powered on. देखो सीपीयू का काम क्या है, जैसे ही आप कंप्यूटर ऑन कर, जैसे आप गाड़ी ऑन करते हैं तो सारे फंक्शन स्टार्ट हो जाते हैं, वैसे ही जैसे ही आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो सीपीयू क्या करता है, सभी फंक्शंस को क्या करता है, स्टार्ट कर देता है, ठीक है ना, इनिशिएट कर देता है। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन आपके सही दे रखे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा both statement one and two. आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है आपके सामने, देखिए twenty five number question, which of the following correctly describe the steps of the given diagram in the same order. <clears throat> देखिए ये क्या है, मैं आपको बताता हूँ।
कीबोर्ड से हम क्या करते हैं, इनपुट करते हैं। तो ये इनपुट सबसे पहले कहाँ पे जाता है, आपका सीपीयू में जाता है, और ये क्या करता है, इनपुट डेटा को प्रोसेस करता है, ठीक है। और प्रोसेस करने के बाद हमें जो रिजल्ट देता है वो कहाँ पे दे देता है, हमारे मॉनिटर पे। ये आपका हो जाता है आउटपुट डिवाइस, ठीक है। ये तो आपका सीडी है, कंपैक्ट डिस्क है, ठीक है ना। ये जो आउटपुट आपको यहाँ पे दिखता है आपके मॉनिटर पे, इसे ये क्या करता है, स्टोर करने का काम करता है, ठीक है। यानी कि जो भी इनपुट हमने दिया है उसे हम स्टोर कर सकते हैं सीडी, डीवीडी या ब्लू रे डिस्क में भी, ठीक है। तो यहाँ से इनपुट डिवाइस है आपका कीबोर्ड, यहाँ से इनपुट करते हैं। सीपीयू का प्रोसेसिंग डिवाइस है, इसमें जो भी इनपुट करते हैं वो प्रोसेस होता है और हमें डिज़ायर्ड रिजल्ट देता है किस पे, हमारे कंप्यूटर मॉनिटर पे। और मॉनिटर आपका क्या है, आउटपुट डिवाइस है। और ये जो सीडी है ये इस तरीके का स्टोरेज डिवाइस है, इसमें हम अपनी इन्फॉर्मेशन को स्टोर करते हैं। तो इसका आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें ख़त्म होती हैं। और ये मेरा गूगल पे नंबर है, अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं या कुछ सेंड करना चाहते हैं, ठीक है, एक रुपये दो रुपये भी, तो आप इस नंबर पे कर सकते हैं। और नहीं करना चाहते तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है। हम मिलते हैं चैप्टर नंबर सेवन पे, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पे वीडियो ख़त्म होता है। मिलते हैं अपने दोस्तों अपने अगले वीडियो में।